Hello student, welcome back to CUET by Adda247. This is Anita Sharma, your history mentor. So कैसे आप सब लोग? आई होप सभी बच्चे खुश होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे, शानदार होंगे और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे, राइट? तो अपने इसी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाते हुए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी हिस्ट्री का चैप्टर 5, न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं through the eyes of traveller का फर्स्ट टॉपिक, जिसका नाम है Al- Baruni. ठीक है, तो Al- Baruni और उसकी बुक Kitab-ul-Hind के बारे में इस टॉपिक पर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो फटाफट जल्दी से आकर के, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जल्दी से आकर के सेशन को कनेक्ट करेंगे, सेशन को एड ऑन करेंगे और उसके बाद आपको ऐड करते ही यानी कि ज्वाइन होते ही आपको दो काम करने, सेशन को शेयर और लाइक करना है। फटाफट फटाफट से जल्दी से आ जाइए ताकि हम जितना जल्दी आप लोग ज्वाइन करेंगे उतनी जल्दी हम सेशन को स्टार्ट कर सके। और एक बार सभी बच्चे मुझे ये बता दीजिए, क्या आप लोग सुपर डुपर रेडी अपने सुपर डुपर सेशन के लिए? तो जल्दी से फायर इमोजीज, अ, अनीता मैम की आर्मी का सिंबल यानी कि पर्पल हार्ट शो कर दीजिए ताकि पता चल जाए कि मेरे सोल्जर बिल्कुल तैयार हैं, बिल्कुल रेडी हैं कूच करने के लिए। क्लियर है? तो जल्दी जल्दी से बताएंगे फटाफट फटाफट। हेलो बच्चा, वेरी गुड इवनिंग, नमस्ते, राम राम, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय कृष्णा सभी को। चलिए चलिए फटाफट फटाफट आ जाइए, स्टार्ट करते हैं आज का ये चैप्टर जो कि चैप्टर 5 है हमारा हिस्ट्री का। ठीक है, इससे पहले जितने भी टॉपिक मैं करवा चुकी हूं आपको, अ, जो है वो नहीं देखे हैं तो आपको जाकर देख लेने चाहिए, क्योंकि आपके टॉपिक अगर क्लियर हो गए ना तो इसका मतलब क्वेश्चन आपका कहीं से भी आ जाए तो आप उसको इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। आपके क्लास ट्वेल्थ में बोर्ड एग्जाम में प्लस आपके CUET में आपको पता है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कैसे आते हैं, तो अ, इस बार आपके बोर्ड एग्जाम में कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन 40% से बढ़ाकर 50% कर दिए हैं, इसलिए आपको हर टॉपिक की हर कंसेप्ट की क्लियरेंस का होना बहुत जरूरी हो गया है। ठीक है, क्लियर है? सुपर डुपर रेडी? क्या बात है, क्या बात है। सारे बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, तब तक हम स्टार्ट करते हैं Kitab-ul-Hind. अच्छा मुझे ये बताइए, ये जो ट्रैवलर्स होते थे ये क्यों आते थे, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में क्यों मूव ऑन करते रहते थे? कोई ना कोई तो रीजन होगा ना। अब आप लोग भी जाते हो, कभी समर वेकेशन हो गई, ठीक है, छुट्टियां हो गई, गर्मी की छुट्टियां हो गई, तो बोलते हो पापा पापा चलो ना, अ, अ, समर वेकेशन मतलब हो गई है हमारी, स्टार्ट हो गई है, तो कहीं घूमने चलते हैं, आउटिंग शाउटिंग के लिए चलते हैं। तो वहां जाकर आप क्या देखते हो, वहां का, वहां के लोगों का रहन सहन देखते हो, वहां का कल्चर देखते हो, लोग कैसी, किस किस तरह की एक्टिविटीज करते हैं, ठीक है, उनका ड्रेसिंग सेंस कैसा है, बोलते कैसे हैं, कौन कौन से रिलीजियस एक्टिविटीज करते हैं, मतलब उनका एक अलग ही तरीके की एक्टिविटीज होती है ना, चाहे वो रिचुअल्स हैं चाहे कुछ भी, कुछ भी तरीके के, तो आपको बहुत सारी नॉलेज मिलती है वहां जाकर के, है ना। फिर वापस आप अपने घर आ जाते हो। तो यही एक, एक छोटा सा रीजन मैंने आपको कनेक्ट करके बताया है कि किस तरह से जो ट्रैवलर्स होते थे, ठीक है, हमारे चैप्टर का नाम क्या है, through the eyes of traveller, यानी कि जो ट्रैवलर्स ने अपनी आंखों देखा हाल अपनी बुक में लिखा और उसको पढ़ करके हमें काफी सारी चीजों के बारे में पता चलता है कि किस तरह से ट्रैवलर्स ने आकर के इंडियन सब कॉन्टिनेंट को ऑब्जर्व किया, क्योंकि वो यहाँ रुके, रुक करके सारी चीजों को यानी कि भारत के बारे में तकरीबन नॉलेज लेकर के उन्होंने अपनी बुक में लिखा। ठीक है, तो उनमें से एक हम पढ़ेंगे किसको, Al- Baruni, और उनकी बुक जो थी Kitab-ul-Hind, उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि ये लोग, अ, क्यों एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आते थे। ठीक है, So whenever the people travel, whenever the people travel to a different places, they came across a different world, different world in the term of the physical environment. मतलब देखो सभी का अलग-अलग पर्पस होता है, ठीक है। अब कोई जाता है अपने, उनके अपने अपने पर्पसेस होते हैं, किसी को बहुत इंटरेस्ट होता है, घूमने फिरने का शौक होता है तो अपने घूमने फिरने के लिए चला गया। कोई कहता है कि मुझे अपॉर्चुनिटीज लेनी है वहां जाकर के, मुझे यूएस जाना है, वहां जाकर मैं काम करूंगा, वहां जाकर पढ़ाई करूंगा। सबके अपने अपने पर्पसेस होते हैं, राइट। तो physical environment, customs, language, beliefs and practice, तो इनको जानने के लिए लोग ट्रैवलर्स एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आते जाते रहते थे। ऐसा नहीं था कि ट्रैवलर्स हमारे इंडिया में आते थे, इंडिया से कोई जाता नहीं था, इंडिया से भी जाते थे, ठीक है ना। तो ऐसे इंडिया में बाहर से ट्रैवलर्स भी आते थे, बोथ वुमेन, और दोनों ही आते थे, विमेन भी और मैन भी। ऐसा नहीं था कि सिर्फ मैन को ही अलाउ था घूमने फिरने की, बस उन्हीं को आजादी थी, ठीक है। तो आपको बताना है other, uh, countries, cultures and the knowledge. हाँ बच्चे बिल्कुल सही कहा आपने, ठीक है। हेलो अन्नू, आप, uh, बहुत ब्यूटीफुल है, thank you thank you thank you, ठीक है। चलिए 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 मैम, 165 नंबर पर भी एडमिशन मिल सकता है क्या? बच्चा स्कोर बहुत कम है सूरज, स्कोर बहुत कम है, इसीलिए ना आप लोगों को कहा जाता है कि तैयारी अपनी स्टार्टिंग से ही, मतलब पहले से ही स्टार्ट कर दीजिए ताकि आपको इस तरह की प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। स्कोर कम आया, इतने स्कोर में आपको एडमिशन मिलेगा नहीं मिलेगा, इसलिए तो आपको बार-बार हम बोलते रहते हैं ना कि अभी से अपनी तैयारी शुरू कर लो, अभी से। लेकिन तुम लोगों को लगता है कि मैडम तो ऐसे बोल रही है, हम बाद में तैयारी कर लेंगे, है ना। तो कुछ बच्चे बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, ब्रिलियंट होते हैं, तो ठीक है उनको एक रिवीजन मारनी होती है, लेकिन वो अपनी स्ट्रेटजीज के अकॉर्डिंग पहले से ही अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं। तो क्यों तुम बाद में अपना मौका देते हो इस तरह की सिचुएशन को फेस करने का, है ना। तो प्रिपरेशन को पहले से ही स्टार्ट कर दीजिए, एक पकड़ बनाकर रखिए अपने कंसेप्ट को, अपने कंसेप्ट पर पकड़ बनाकर रखिए, एक अंडरस्टैंडिंग लेकर जाइए, ताकि आपके मार्क्स आपके दोनों एग्जाम में, चाहे वो CUET है, चाहे वो आपका बोर्ड एग्जाम है, चाहे वो अदर कोई भी एग्जाम है, तो उसके लिए पहले से ही बच्चे प्लान करना पड़ता है, तब जाकर हम उसमें एक सक्सेस पा सकते हैं, ठीक है। क्लियर? हाँ, तो उसके बाद मैन और women travel for the various reason account the survive of the often varied term the subject matter, ठीक है। तो अब देखो, in some of the deal with the affair of the court, ठीक है, कोई पॉलिटिकल, अ, चीजों के बारे में जानने के लिए, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में जानने के लिए एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आते हैं कि हम जाकर इंडिया देखते हैं कि इंडिया का पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है, तो कुछ इस पर्पज से आते हैं, ठीक है। उसके बाद, ठीक है, रिलीजियस इश्यूज होते हैं, तो किसी को कोई वहां पर प्रॉब्लम हुई होगी। अब जैसे मान लो किसी में कोई नेचुरल कैमिलिटीज आ गई किसी कंट्री में, अब वो कंट्री के लोग क्या करेंगे, दूसरी कंट्री में मूव ऑन करेंगे।
उनके वहां कोई भी प्राकृतिक आपदा आ गई है तो अपने आप को बचाने के लिए दूसरी कंट्री में मूव ऑन करेंगे ना, ठीक है। उसके अलावा आर्किटेक्चर फीचर्स, किसी को मॉन्यूमेंट्स में बहुत ज्यादा दिलचस्पी है, इंटरेस्ट है उनको, तो बार-बार उनको मॉन्यूमेंट्स को देखने के लिए इधर से उधर जाते हैं। And the monuments through the through the women travel but there. अभी इतनी सारी चीजों के बारे में जानने के लिए मैन और विमेन दोनों ही ट्रेवल करते थे, लेकिन हमें सिर्फ मैन की ही ट्रेवलॉग मिली है, विमेन की नहीं मिली है, ठीक है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि विमेन, जो विमेन थी वो ट्रेवल करती थी, लेकिन उनकी कोई भी ट्रेवलॉग नहीं मिलने की वजह से हम उनकी बातों को अच्छी तरह से जान नहीं पाए या कोई प्रूफ हमें ऐसा नहीं मिला कि इंडिया में कोई विमेन भी आई थी, विमेन ट्रेवलर भी आई थी, जिसकी वजह से हम उनकी बुक को पढ़ सके, ठीक है। तो women travel but there is no account the travel left by the women. तो उनकी कोई अकाउंट, अकाउंट का मतलब क्या होता है, बुक होती है, तो उनके द्वारा लिखी गई कोई बुक हमें अभी तक नहीं मिली है, ठीक है, क्लियर। हम्म, चलिए नेक्स्ट क्लास में मूव ऑन करते हैं। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या कहता है, नेक्स्ट में कहता है फ्रॉम ख्वारिज्म टू पंजाब। अब देखिए ये कौन है, ये है अल Baruni. कौन है बच्चा ये? ये है अल Baruni, ठीक है, अल बिरूनी, ठीक है। देख रहे हो ना कितना अच्छे से पोज वोज दिया हुआ है, अपना ठीक ठाक से फोटो खिंच जाए बस हमारी, ठीक है। तो ये फोटो इस तरह से खिंचवाई हुई है। ये कौन है? अल Baruni है। तो अल Baruni सबसे पहले जानते हैं कि अल Baruni का जन्म कहाँ हुआ था। He was born in seven, uh, nine hundred seventy three. तो वो कहाँ पर, he was born in 793, uh, in Khwarizm in present day Uzbekistan. तो इनका, इनका जो बर्थ है ये कहाँ बोर्न हुए थे? 973 में ख्वारिज्म में, और आज के टाइम में वो उज्बेकिस्तान में है, ठीक है। Which was important centre of the learning. Uzbekistan को, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट लर्निंग, uh, जो है लर्निंग का एक सेंटर समझा जाता था। लर्निंग इन द सेंस कि वहां पर दूर दूर से वर्ल्ड के अलग-अलग कोने से ना स्टूडेंट लर्निंग करने के लिए आते थे, पढ़ाई करने के लिए आते थे। एजुकेशन बहुत अच्छी होती थी वहां पर। तो स्टार्टिंग से जिस बच्चे को वो एजुकेशन वाला एनवायरनमेंट मिलता है तो जाहिर सी बात है कि उसके ऊपर उस चीज का प्रभाव पड़ेगा, है ना। और इसी, यही प्रभाव इन पर भी पड़ा, किस पर? अल Baruni पर। तो इनको बचपन से ही पढ़ाई में बहुत ज्यादा दिल-, दिल-, दिलचस्पी थी, बुकों को पढ़ना, ठीक है, अलग-अलग जगह पर ट्रैवलिंग करना, चीजों के बारे में जानना। तो ये बचपन से ही जिस बच्चे के अंदर आ जाती है ना, जो क्यूरियोसिटी होती है, वही उसका इंटरेस्ट डेवलप करती है, ठीक है। बचपन में चाहे जो भी आपकी हैबिट्स रही हो, अब वो कहीं ना कहीं वो हैबिट्स जो है वो आज आपकी, या तो आप उस पर सफर कर रहे हो, मतलब कुछ प्रॉब्लम, अ, हो रही है आपको कि बचपन में आपने जो उधर ध्यान नहीं दिया ज्यादा, कि पढ़ाई पर ध्यान देना होता है ये, लेकिन अब धीरे-धीरे समझ बढ़ने लगी है ना, तो बस आपको क्या करना है, उसी के बेस पर अपने आप को आगे बढ़ाना है। तो ये क्या थे, बचपन से ही बहुत इंटेलिजेंट थे। He got the best education and was well versed in the many languages like Syria. और इनको इसी इंटरेस्ट की वजह से इनको काफी सारी लैंग्वेजेस, अ, आती थी, Syriac, Arabic, Persian, Hebrew and the Sanskrit. तो ये इतनी भाषाओं के ज्ञाता थे, इतनी सारी लैंग्वेजेस इनको आती थी। क्लियर, इतनी सारी लैंग्वेजेस आती थी। पुरुषोत्तम कमर, तुम यूट्यूब पर, अ, बने ठीक है, आ, मिल सकता है मैम 165 नो CUET में, आ, 165 CUET में पाया हूँ। हाँ तो बच्चे 165 आपका बहुत कम स्कोर है, बहुत कम स्कोर है। अगर आप बोल रहे हो कि हिस्ट्री में 200 में से 165 आए हैं तो बहुत अच्छा स्कोर है। अगर आप ओवरऑल बता रहे हो कि 800 में से 165 है तो ये कम है, ठीक है। चलिए, he did not know the, देखो ये इतनी इतनी सारी लैंग्वेजेस इनको आती थी, but he did not know the Greek, लेकिन उनको ग्रीक भाषा नहीं आती थी, ठीक है। फिर भी क्या किया, जो ग्रीक फिलोसफर्स थे, ठीक है, जो ग्रीक फिलोसफर थे जैसे अरस्तु थे, प्लेटो थे, तो इनकी जो बुक थी ना, ठीक है, इनकी जो बुक थी उनको अरेबिक लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया गया। फिर उन ट्रांसलेशन, जो ट्रांसलेटेड वर्जन था, तो उनको पढ़ करके और एक ग्रीक भाषा में जो इनकी समझने की मतलब जो एक इच्छा थी, जो नहीं समझ पा रहे थे, वो ट्रांसलेट होने के बाद, अरेबिक भाषा में ट्रांसलेट होने के बाद उस चीज को वो समझे और काफी एक अच्छी पकड़, एक अच्छी समझ अपनी बना ली थी। उसके बाद Al Baruni was one of the many scholars and poets. अब ये अल Baruni इंडिया कैसे आता है, तो इसकी स्टोरी सुनना, कैसे आता है इंडिया। तो आपने एक नाम सुना होगा सुल्तान महमूद का, ठीक है, ये गजनी के सुल्तान थे, ठीक है, ये गजनी के सुल्तान थे। तो इस गजनी के सुल्तान ने यानी कि सुल्तान महमूद ने ख्वारिज्म पर एक बार अटैक कर दिया और ख्वारिज्म पर अटैक करके और मतलब ख्वारिज्म पर अटैक करके इस ख्वारिज्म को जीत लिया। जीतने के बाद इसमें रूल नहीं किया ख्वारिज्म में, मतलब यहाँ से बहुत सारे लूटपाट मचा करके ले गया, ठीक है। और ख्वारिज्म में जितने बड़े बड़े स्कॉलर थे ना, जितने ज्ञानी थे, ज्ञाता थे, विद्वान थे, उनको अपने साथ बंदी बनाकर ले आया। उनमें से एक था कौन? अल Baruni, ठीक है। और इस तरीके से वो सुल्तान महमूद के साथ में पंजाब सिंध, जो कि आज के टाइम में पाकिस्तान में है, वहां पर आकर जब वो सुल्तान रूल करने लगता है तो उसी के साथ में अल Baruni भी पंजाब आ जाता है, इंडिया आ जाता है। जब उसे चीजें देखी इंडिया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रह करके, सिंध में रह करके चीजों को जानना चाहा तो उसको बहुत इंटरेस्ट आने लगा कि यार इंडिया तो वाकई में बहुत अच्छा है, इंडिया का कल्चर इतना अच्छा है, इंडिया की आ, मिट्टी इतनी अच्छी है जिसमें इतना अच्छा एक एग्रीकल्चर होता है, इंडिया के लोग बहुत अच्छे हैं कि बहुत सारी डाइवर्सिटी के होते हुए भी इंडिया किस तरह से, इंडिया के लोग किस तरह से यूनाइट रहते हैं। इसीलिए तो कहते हैं ना, ईस्ट और west, India is the best. बोलो फटाफट से जय हिंद, जल्दी से लिखो फटाफट जय हिंद, सारे बच्चे जय हिंद लिखेंगे, ठीक है। हाँ, तो उन्होंने क्या किया, 1017 में ख्वारिज्म पर अटैक करके काफी सारे स्कॉलर्स को स्लेव या बंदी बनाकर लेकर आया और उनमें से एक कौन था? अल Baruni, ठीक है। यस मैम सुना है, ठीक है। तो अब आगे की जर्नी पढ़ते हैं इसकी। अल Baruni ने बहुत सारा टाइम अपना ब्राह्मणों के साथ बिताया, ठीक है। अब उसको संस्कृत पढ़ने लिखनी नहीं आती थी, ठीक है। अब संस्कृत पढ़ने लिखने के लिए उसने किसका सहारा लिया? ब्राह्मणों का सहारा लिया। इंडिया में तो उन्हीं की मोनोपोली चलती थी ना एक तरीके से। तो इसमें बताया गया कि Brahmin priest and the scholars and the learned Sanskrit studied the religious philosophy. अब जब इनको ब्राह्मणों के साथ रहा, ये इसको संस्कृत पढ़नी लिखनी बोलनी आ गई, तो इसने काफी सारी संस्कृत टेक्स्ट बुक को रीड किया, स्टडी किया, समझा इंडियन कल्चर के बारे में कि क्या होता था, कैसे हो रहा है, क्या क्या चीजें इसमें मेंशन की गई है, वो सारी चीजें इसने पढ़ी और धीरे धीरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बारे में, इंडियन कल्चर के बारे में बहुत कुछ इनको जानकारी मिली। ठीक है, हाँ, जय हिंद, जय हिंद। ठीक है, ईस्ट टू वेस्ट और इंडिया इज द बेस्ट। बहुत बढ़िया बच्चे, गुड, राइट। उसके बाद ही translated the several Sanskrit works including the, फिर उसने क्या किया, देखो इतनी अच्छी संस्कृत इसको बोलनी पढ़नी लिखनी आ गई कि उसने पतंजलि के वर्क, जो कि ग्रामर, जो कि संस्कृत ग्रामर कितनी मुश्किल होती है ना संस्कृत ग्रामर, तो जो पतंजलि ने संस्कृत ग्रामर बनाई थी, ठीक है, लिखी थी या उसको कंपोज किया था, उसको ट्रांसलेट किया अरेबिक लैंग्वेज में, राइट। तो he translated several Sanskrit work including the Patanjali's work on into the into Arabic language for his Brahman friend. फिर उसने क्या किया, ब्राह्मणों ने तो अपना काम कर दिया, अपने फ्रेंड को संस्कृत बोलनी पढ़नी लिखनी सिखा दी। फिर ब्राह्मणों ने क्या किया, यार देखो मैंने तो तुम्हें संस्कृत सिखाई है ना, हमने तो सिखाई है, लेकिन तुम्हें हमारा एक छोटा सा काम करना होगा। वो छोटा सा काम क्या करना होगा, वो ये करना होगा कि translated the work of the, कि जो ये ग्रीक मैथमेटिशियन है, ठीक है, एक ग्रीक, ग्रीक में एक गणितज्ञ यानी कि मैथमेटिशियन है, उनकी बुक है ल्यूसिड, उसको ट्रांसलेट कर दो यार संस्कृत में, ताकि हम उसको पढ़ लें, जान लें और हम अपने देशवासियों को, भारतीयों को इसके बारे में बताएँ। उसने कहा ओके डन है। तो उन्होंने अपने ब्राह्मण फ्रेंड्स के लिए वो चीज ट्रांसलेट कर दी संस्कृत में, ट्रांसलेट कर दी तो हमारे ब्राह्मणों ने पढ़ ली और फिर बाद में उसको एग्जीक्यूट किया। ठीक है, क्लियर? हाँ अनु ठीक है, गुड बच्चा। चलिए यहां तक समझ में आ गया, यहां तक समझ में आ गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या करते हैं, Al- Baruni एंड Kitab-ul-Hind. ये बहुत जरूरी है, ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि Al- Baruni की जो बुक थी उसका नाम क्या था, किताब उल हिंद। क्या नाम था? किताब उल हिंद। ये Al- Baruni की बुक है। Al- Baruni wrote the Kitab-ul-Hind in the Arabic simple and easy language. उसने क्या किया, अपने इस Kitab-ul-Hind में जो अरेबिक भाषा, भाई देखो इंग्लिश भी होती है ना, तो इंग्लिश क्या होती है, एक तो आपकी ऑक्सफोर्ड इंग्लिश होती है, है ना, ऑक्सफोर्ड मतलब वो टिपिकल वाली इंग्लिश होती है, तो उसका इजी वर्जन जो आज हम पढ़ रहे हैं ना, वो इसका इजी वर्जन है इंग्लिश का, ठीक है। तो इसने क्या किया, अरेबिक भाषा का जो सबसे सिंपल और सबसे इजी जो एक वर्जन होता है उसमें Kitab-ul-Hind को लिखा, ठीक है। Kitab-ul-Hind के जो भी चैप्टर्स थे उसमें जो भी चीजें लिखी गई बहुत ही सिंपल सरल भाषा में लिखी गई। इसको टोटल 80 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया। Al- Baruni ने अपनी बुक को 80 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया, यानी कि आपकी बुक में, हिस्ट्री की बुक में कितने चैप्टर्स हैं, 15 चैप्टर हैं, जिसमें कि 12 आ रहे हैं, 3 नहीं आ रहे, वो आपके 3 CUET में भी आएंगे, ठीक है। तो टोटल आप मानकर चलिए 15 चैप्टर्स हैं। ऐसे ही Al- Baruni ने अपनी Kitab-ul-Hind में 80 चैप्टर्स को रखा। अब इन 80 चैप्टर्स में किन किन बातों को बताया गया, ठीक है, तो वो बताया गया किस किस के बारे में, कि रिलीजन के बारे में, फिलॉसफी के बारे में, festivals, astronomy, alchemy, manners and custom, social life, weights, Weights and measure, iconography, laws and metrology, मतलब इतनी सारी बातों को उन्होंने 80 चैप्टर्स में बताया ताकि रीडर हर एक पहलू से वाकिफ हो जाए, इंडिया के कल्चर को जाने कि इंडिया में ये ये चीजें होती थी और इंडिया की एक जो ट्रू पिक्चर है वो लोगों के सामने जाए, जो उसने ऑब्जर्व करी थी। बहुत अच्छी बात कही थी उसने इंडिया के बारे में, ठीक है ना। तो इस तरीके से उसने सारी चीजों को अपने, आ, बुक में Kitab-ul-Hind में लिखा। अब क्या करते हैं, अब करते हैं Al Baruni and the Sanskritik tradition. Al Baruni Sanskritik tradition किसको बोला है? इंडिया में तो पहले संस्कृति चलती थी ना, तो इंडिया में किस तरह का ट्रेडिशन था, किस तरह की परंपरा थी जिसको लोग फॉलो कर रहे थे, तो अल Baruni ने इस पर क्या लिखा है जरा ध्यान से देखना, सुनना। Al Baruni discuss about the problems in understanding the local practice, ठीक है। तो उसको काफी सारी, मतलब जब वो इंडिया, ऐसा नहीं है कि कोई बाहर से ट्रैवलर आया उसने सारी चीजों को एकदम से समझ लिया, कुछ स्टार्टिंग में उसको प्रॉब्लम भी तो फेस करनी पड़ती है ना कि उसको कोई चीज नहीं आ रही है, कोई चीज समझ नहीं आ रही है, ठीक है। उसको ये नहीं पता कि ये कौन सा एरिया, उसको ये नहीं पता कि कौन सा कल्चर फॉलो किया जाता है, उसको ये नहीं पता कि कौन सी लैंग्वेज है ये जिसको पढ़ना लिखना बोलना उसको बहुत मुश्किल लगता था, ठीक है। तो सबसे पहले अल Baruni डिस्कस अबाउट अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करता है to understand the local practice. तो लोकल प्रैक्टिस यानी कि लोग किस तरह की यार एक्टिविटी करते हैं, ठीक है, सब अलग अलग अपनी एक्टिविटी कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया तो डाइवर्स वो था ना, अ, मतलब डाइवर्स पॉपुलेशन थी उसकी, ठीक है, डाइवर्सिटी बहुत थी, अलग अलग तरह के लोग उसमें रहते थे। तो कोई, अ, मुस्लिम था तो वो मुस्लिम वाली एक्टिविटी कर रहा है, ठीक है, मुस्लिम जो भी, अ, इस्लामिक रिलीजन की एक्टिविटीज होती है, कोई क्रिश्चियन था, कोई हिंदू था, कोई मुस्लिम था, कोई ईसाई था, कोई सिख था, तो वो अपने अपने अलग अलग तरीके से अपने कल्चर को, अपनी एक्टिविटीज को कर रहे हैं। तो सबसे पहले इसको प्रॉब्लम आती है कि लोकल प्रैक्टिसेस, ठीक है, दीज प्रॉब्लम वर, तो सबसे पहले इनकी प्रॉब्लम क्या थी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी इनकी संस्कृत की। He said that the Sanskrit was so different from the Arabic and Persian. उसने कहा कि संस्कृत जो है बिल्कुल डिफरेंस है, बिल्कुल डिफरेंट है किससे, अरेबिक और पर्शियन लैंग्वेज से, क्योंकि उसको अरेबिक और पर्शिया बहुत अच्छे से आती थी। जितनी अच्छी तरीके से उसको अरेबिक आती थी उतनी ही मुश्किल लगती थी उसको संस्कृत, ठीक है। अब जैसे मान लो आपको हिंदी और इंग्लिश बोलनी पढ़नी लिखनी बहुत अच्छे से आती है, अगर आपको बोल दे कि फ्रेंच पढ़ो, स्पेनिश पढ़ो, साथ में आपको प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। अब जितनी अच्छी तरीके से आप हिंदी और इंग्लिश पढ़ सकते हैं उतनी अच्छी तरीके से आप स्पेनिश नहीं पढ़ सकते हो, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आएगी, फिर एक टाइम आएगा, काफी टाइम बाद प्रैक्टिस करने के बाद फिर आप स्पेनिश में थोड़ी थोड़ी जानकारी, अ, ले लोगे। तो ऐसे ही जितनी इजी उसको अरेबिक लगती थी उतनी ही मुश्किल उसको संस्कृत लगती थी। The idea next आता है from the Arabic and Persian and the ideas and the concept could not easily translate. अब संस्कृत के कुछ वर्ड ऐसे होते हैं, ठीक है, इसने कहा कि संस्कृत में ऐसे ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसको ट्रांसलेट करना बहुत मुश्किल होता है।
और इसको ट्रांसलेट करने में काफी सारी प्रॉब्लम्स को, अ, झेलना पड़ा, ठीक है। तो इसमें बताया गया कि सेकंड फर्स्ट तो इसकी प्रॉब्लम थी संस्कृत, सेकंड प्रॉब्लम में बताया गया कि was the different religion beliefs and practices. लोग नहीं पता उसको कि लोग कौन से भगवान की, कौन से गॉड या गॉडेस की, अ, को वर्शिप करते हैं, क्योंकि कोई भगवान, अ, श्री कृष्ण को मान रहा है तो कोई भगवान राम को मान रहा है, कोई लॉर्ड शिवा को, कोई लॉर्ड विष्णु को, कोई, अ, गॉडेस लक्ष्मी को, कोई गॉडेस मतलब, अ, दुर्गा माता को। तो अलग-अलग तरह के लोग ना अलग-अलग भगवानों की पूजा करते थे। अब इसको ये समझ में नहीं आया कि यार ये कैसा रिलीजन है, लोग कैसे रिलीजियस प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, कैसे एक्टिविटी कर रहे हैं जिसमें अलग-अलग सारी चीजें अलग-अलग तरह, तरीके से वो लोग अपने डिवोशंस को शो कर रहे हैं। नहीं समझ में आया क्योंकि इसने मुस्लिम्स में देखा, इस्लाम धर्म में देखा कि अल्लाह एक होता है, ठीक है, अल्लाह की इबादत करते हैं, तो इसको ये पता था कि अल्लाह है, लेकिन यहाँ तो हिंदुओं में तो कितने तरह के देवी देवता हैं, तो उसको ये पढ़ने में समझने में थोड़ी सी मुश्किल लगती है। थर्ड प्रॉब्लम क्या थी उसकी, was the local population were preoccupied with the, with their own feeling. तीसरी, तीसरी बात क्या थी, तीसरी इसकी प्रॉब्लम थी कि इंडिया में अलग-अलग तरह के लोग रहते हैं। कुछ ऐसे लोग भी देखे जो कि बाकी के कम्युनिटी में मिक्स नहीं हो रहे थे क्योंकि वो आउटसाइडर थे। अब आउटसाइडर थे तो वो किस तरह से उन्होंने एक अपना अडप्शन किया इंडिया में रह करके कि उनकी एक्टिविटी अलग है और बाकी इंडिया वालों की अलग है। तो उसे ये चीज बड़ी अजीब सी लगी कि यार है तो ये, उसको नहीं पता था कि आउटसाइडर है, कि ये है तो इंडिया में, रह तो इंडिया में रहे, लेकिन ये अलग तरह की एक्टिविटीज क्यों कर रहे हैं, बाकी लोग किसी और तरीके कर रहे हैं, ये अलग अलग तरीके कर रहे हैं। तो उनको पता चला बाद में कि ये तो आउटसाइडर हैं, जो कि आउटसाइडर थे और जो इंडिया में आकर रह रहे हैं, तो वो अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं, ठीक है, उसको अपनी तरीके से फॉलो कर रहे हैं। Am I clear now? Am I clear now? बताओ बताओ जल्दी से, फटाफट फटाफट से। क्लियर हो गया यहां तक? देखो बच्चे, सिंपल सी सीधी सी सरल भाषा में बात बता रही हूं, अगर आप कंसेप्ट को नहीं समझोगे ना, बहुत प्रॉब्लम होगी आपको, बहुत प्रॉब्लम होगी। बहुत सारे बच्चे कमेंट, अ, सेक्शन में लिखते हैं, कमेंट करके बताते हैं कि मैडम हमारा स्कोर इतना कम आया है, एडमिशन नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है? कारण क्या था? कारण ये था कि उन्होंने ठीक से प्रिपरेशन नहीं की। आप जो भी बच्चे हो, ठीक है, ह्यूमैनिटीज के हो, जिसके पास हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस जो भी है आपका सब्जेक्ट, चाहे वो साइंस का है, कॉमर्स का है या आर्ट्स का है, सभी बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अपनी प्रिपरेशन को अभी से बूस्ट कर दो बच्चे, बाद में बहुत प्रॉब्लम फेस करोगे, क्योंकि आपका एग्जाम, बोर्ड का एग्जाम आपका अप्रैल में ख़त्म होगा, मई में इस बार आपके जल्दी CUET के एग्जाम हो जाएंगे, तो प्रिपरेशन का टाइम बहुत बहुत कम मिलेगा। इसलिए अपनी प्रिपरेशन को अभी से स्टार्ट कर दो ताकि बाद में एक अच्छी रिवीजन लेकर हम जा सकें, ठीक है ना? क्लियर है? हाँ ठीक है। नेक्स्ट, As per Al Baruni account of the system of Varna, the highest caste was Brahman. ठीक है, तो अल Baruni ने अपनी बुक Kitab-ul-Hind में लिखा कि इंडिया में ना वर्ण सिस्टम है। वर्ण सिस्टम मतलब कैटेगरी में बटा हुआ है, पूरी इंडियन सोसाइटी को कैटेगरी में बांटा हुआ है। तो उसने चार कैटेगरी के बारे में बताया, जो उसने चीजें ऑब्जर्व करी, ठीक है। तो वो चार कैटेगरीज कौन कौन सी थी? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रास, ठीक है। तो चार कैटेगरी बता दी उसने, राइट। तो उसने कहा कि द नेक्स्ट कास्ट वर, ठीक है, तो सबसे जो ऊंची कास्ट थी वो ब्राह्मण थी, ठीक है। उससे जो नेक्स्ट कास्ट थी वो क्षत्रियों की थी, ठीक है। अब एक ह्यूमन बीइंग की, एक ह्यूमन बीइंग की बॉडी से उसको, अ, कंपेयर किया गया है, वो क्या है कि ये जो पढ़ाई लिखाई का काम है ना, दिमाग का काम है, ये किसका होगा? ये होगा ब्राह्मणों का। ये किसका होगा? ब्राह्मण्स का, ठीक है। और जो इसकी भुजाएं हैं, भुजाओं मतलब किसके, ताकत, ताकत को शो कर रही है, पावर को शो कर रही है, तो ये किसका काम है? ये है क्षत्रिय का, ठीक है। ये किसका है? क्षत्रियों का, राइट। और जो इसकी, अ, ये जो पेट है या इसके जो थाई है, उसको कंसिडर किया गया है किससे? उसको कंसिडर किया गया है वैश्यास से, ठीक है। उसको कंसिडर किया गया है वैश्यास से, ठीक है। ये जो पेट वाला काम है, थाई वाला काम है, इसको वैश्यास से। तो ध्यान देखना, कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ फीट किसको बोला गया है, ठीक है। जो अल Baruni ने अपनी बुक में कहा कि एक ह्यूमन बीइंग की बॉडी, यानी कि एक, एक मनुष्य का जो शरीर होता है, तो सबसे पहले दिमाग स्टार्टिंग ऊपर से करते हैं, तो ऊपर सबसे ऊपर कैटेगरी कौन सी हो गई? ब्राह्मण हो गई, जो पढ़ाई लिखाई का दिमाग वाला काम करेगा, ठीक है। उसके बाद भुजाएं आ गई, तो सबके बाद में नीचे भुजाएं आती हैं, ठीक है, हाथ आते हैं, पावर आती है, मसल्स आती हैं, तो ये किसका काम है? क्षत्रिय का कंसिडर किया गया। उसके बाद ही पापी पेट का सवाल है, कमाना पड़ता है, नहीं कमाएंगे तो खाएंगे कहाँ से, है ना। तो फिर उसको कंसिडर किया गया किससे? उसको कंसिडर किया गया है वैश्या से। और जो नीचे ये फीट हैं, ठीक है, ये जो पैर हैं, इसको किया गया है शूद्रों से, ठीक है, इसको किया गया है शूद्रा से, ठीक है। हाँ बिल्कुल अनु सही कहा आपने, तिवारी जी ने भी बिल्कुल सही कहा, पीएनजी मोटिवेशनल जी भी सही कहा, ठीक है। बकवास, क्या बात है, क्या बात है। तो मतलब आपने शॉर्ट ट्रिक बना ली है इसकी, B K V S, that means की बकवास, वाह क्या बात है, इसको कहते हैं इंटेलिजेंट बच्चे, है ना, गुड। हाँ तो ऐसे अपने से ट्रिक बना लिया करो, ठीक है। और इनको सबसे नीचे इसलिए रखा गया क्योंकि इसको बोला गया था, इन शूद्रों के लिए फिक्स कर दिया गया था कि अपने से ऊपर की तीन कैटेगरी को तुम्हें अपनी सेवाएं देनी है, अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करनी है, ठीक है, बाकी तुम्हें कोई काम नहीं करना है, क्लियर। उसके बाद according to the Al Baruni these classes दो, दो टफ दो the different from each other, हालांकि ये जो चार कैटेगरीज बताई गई है ये एक दूसरे से डिफर हैं, इनका काम कुछ और है, इनका कुछ और है, इनका कुछ और है, अलग-अलग काम है सबके, लेकिन ये एक ही छत के नीचे रहते हैं। देखो कितनी अच्छी बात बताई है कि यूनिटी है इनके अंदर, डाइवर्सिटी के होते हुए भी यूनिवर्स, अ, यूनिटी है, ठीक है। तो वो एक ही छत के नीचे काम करे। अब जैसे एक ही छत के नीचे काम कैसे किया कि मान लो राजा का दरबार है, ठीक है, राजा है, अब राजा के पैलेस में आ, ब्राह्मण भी होंगे जो उसको सजेस्ट करेंगे, धार्मिक बातें बताएँगे, और उसके अलावा क्षत्रिय तो वो हैं ही, ठीक है। उसके अलावा जो भी इसके कटियर्स होते थे वो क्षत्रिय वगैरह ही होते थे, जो युद्धों में उनका एंगेजमेंट होता था। थर्ड कैटेगरी है वैश्यास की, वैश्यास जो फार्मर्स होते हैं या जो उनके दरबार में काम करते हैं किसी तरह का, और जो फोर्थ कैटेगरी है वो उनके घर में नौकर चाकर का काम करते हैं। तो वो एक ही छत के नीचे काम कर रहे हैं ना, कि डाइवर्सिटी के होते हुए, इनके काम अलग होते हुए भी वो लोग इकट्ठे रहते हैं। ये बहुत अच्छी बात कही गई है, है ना। इसलिए इंडिया को कहते हैं ना, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इंडिया को, India is a diverse country, है ना। चलिए तो नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं कि but they live together in the same town and village, लेकिन वो एक ही गाँव में, एक ही शहर में रहते हैं, mix together in the same houses and lodgings, ठीक है। तो वो एक ही घर में, जैसे मैंने अभी, अ, किंग का पैलेस का एग्जाम्पल दिया, ठीक है, वो एक ही सेम गाँव में, सेम टाउन, टाउन में रहते हैं और मिलजुल कर काम करते हैं। एक के बिना दूसरा, दूसरे के बिना तीसरा अधूरा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। तो नेक्स्ट क्या कहता है कि caste was Al Baruni descriptions of the caste system. Al Baruni ने कास्ट सिस्टम को किस तरीके से, किस तरीके से डिस्क्राइब किया है वो देखना, ठीक है। अपनी बुक में लिखा है उसने कि caste system was not unique in India. मैंने कई जगह पर मैंने कंट्री को घूमा हुआ है, ठीक है, मैंने बहुत सारी कंट्री को विजिट किया हुआ है, तो अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग तरीके से वो कैटेगरीज में डिवाइडेड है, ठीक है। जैसे अगर उसने फ्रांस की बात करी है, ठीक है, अगर मान लो वो फ्रांस में घूमा है या किसी अदर कंट्री में घूमा है, वहाँ पर देखा कि सोसाइटी ऑलरेडी डिवाइडेड है, तो उसको यहाँ आकर कुछ ऐसा, ऐसा सरप्राइज कुछ लगा नहीं, ऐसी हैरान करने वाली बात उसको नहीं लगी कि ठीक है इंडियन सोसाइटी भी तो डिवाइडेड है ना, अ, कैटेगरीज में, कोई बात नहीं, बाकी कंट्री में भी तो है, तो उसको कोई सरप्राइजिंग बात नहीं लगी इसमें। So he noted that the ancient Persia for the social, उसने कहा कि मैंने नोटेड, नोट किया इस बात को, ठीक है, मैंने नोटिस किया इस बात को कि एंशिएंट पर्शिया में, ठीक है, पर्शिया की बात कर रहे हैं, तो उसमें भी तो फोर कैटेगरीज बनी हुई हैं। कौन कौन सी? जैसे हमारे यहाँ ब्राह्मण थी तो उनके यहाँ एंशिएंट पर्शिया में फर्स्ट कैटेगरी नाइट और प्रिंसेस थे, ठीक है, राजकुमार जिसको बोलते हैं, नाइट्स और जो घुड़सवार होते हैं। और उसके बाद मोंक्स सेकंड कैटेगरी में मोंक्स फायर, अ, मोंक्स थे, फायर प्रिस्ट थे और लॉयर्स थे, ये सेकंड कैटेगरी में बताए गए एंशिएंट पर्शिया में। Physician, astronomers and the other scientist, इसको थर्ड कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट आता है peasants and the artisans, peasants and artisans को फोर्थ कैटेगरी में रखा गया है। तो इस तरीके से उसने एंशिएंट पर्शिया को फोर कैटेगरी में डिफाइन किया है कि किस तरीके से, जैसे इंडिया डिवाइडेड है कैटेगरीज में, ऐसे ही मैंने तो पर्शिया में भी देखा है और पर्शिया की कैटेगरीज ये ये हैं, ठीक है। उसके बाद ही पॉइंटेड आउट द इस्लाम, उसने पॉइंटेड आउट, पॉइंट आउट किया कि जब वो अलग-अलग कंट्री में विजिट करके आता है तो उसने जो इस्लामिक कंट्री थी उसने कहा कि इस्लाम धर्म की बात कर रहा है कि all men were consider equal, equal, सभी को इक्वल ट्रीट किया जाता है, ठीक है, and they differ only there the observance, observance of the piety. उसमें कोई कैटेगरी नहीं बनाई हुई है, ठीक है, इस्लाम धर्म में या इस्लामिक जो कंट्री है उसमें कोई कैटेगरी नहीं बनाई गई। हाँ, थोड़ा बहुत तो डिफरेंस चलता है, ठीक है, कि वो अमीर है वो गरीब है, तो इस तरह की तो ठीक है वो चलता है, लेकिन इस तरह की कैटेगरीज उसमें डिवाइड नहीं की गई है, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं। Al Baruni views on the pollution. Pollution किसको कहते हैं भाई? ये वो वाला पॉल्यूशन नहीं है, नॉइज पॉल्यूशन और आपका लैंड पॉल्यूशन और आपका वाटर पॉल्यूशन, ये वो वाला पॉल्यूशन नहीं है। अल Baruni ने कहा कि इंडिया में एक ऐसा पॉल्यूशन है, ठीक है, जो मैंने ऑब्जर्व किया, वो कैसा पॉल्यूशन है कि Al Baruni accepted the Brahmanical description, uh, of the caste system but he rejected. ठीक है, मैंने मान लिया कि ब्राह्मणों को ऊपर रखा गया है, ठीक है, कोई बात नहीं, रखा गया तो वैसे बाकी कैटेगरी में, बाकी की कंट्रीज की कैटेगरी में किसी को ऊपर रखा गया, किसी को नीचे रखा गया, ठीक है, ब्राह्मण है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो एक बात से बहुत ज्यादा नाराज है, एक बात से वो डिसएग्री होता है, एक बात से वो इस बात को रिजेक्ट करता है, द नोशन ऑफ पॉल्यूशन। अब ये नोशन ऑफ पॉल्यूशन क्या होता है? हिंदी मीडियम वालों के लिए कुछ है बच्चे, हमारा ना CUET हिंदी चैनल भी है, ठीक है, CUET हिंदी मीडियम चैनल भी है, वहां पर प्योर हिंदी में पढ़ाया जाता है, ठीक है। अगर आपको प्योर हिंदी में पढ़ना है तो जाकर वहां पढ़ सकते हैं, अगर आपको बाइलिंगुअल पढ़ना है तो इंग्लिश में कंटेंट है, मैं सारा आपको हिंदी में समझा रही हूँ, यहाँ से भी पढ़ सकते हैं, और बाकी दूसरे चैनल जो हमारा CUET हिंदी का है वहां से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्लियर। अब देखो, हेयर पॉल्यूशन रेफर्स, अब यहाँ पॉल्यूशन किसको गया है? Practice of untouchability and discrimination against lower. अब ये पॉल्यूशन कहा गया है प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी, जो अनटच, जो अस्पृश्य लोग होते हैं ना, उनको डिस्कार्ड कर दिया गया था, ठीक है। अस्पृश्य लोग मतलब जो छोटी कास्ट के होते थे, ब्राह्मण लोग या जो त-, तीन कैटेगरी थी, जब वो, जब वो गांव में आते थे ना तो बहुत जोर जोर से क्लैपिंग होने लग जाती थी, ड्रम बीटिंग होने लग जाती थी, अनाउंसमेंट होती थी, सुनो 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 गांव वालों, वो इनको अलग रखा गया था, गांव से बिल्कुल बाहर रखा गया था। जब वो एंटर करते थे ना तो अनाउंसमेंट हो जाती थी कि वो आ रहे हैं, गांव के अंदर किसी काम से आ रहे होंगे, ठीक है। और इस तरह से सारे लोग अपने घर के खिड़की दरवाजे सब बंद कर लेते थे कि इनकी परछाई तक अगर उनके पर पड़ गई, शेडो तक पड़ गई, तो वो अपने आप को अपवित्र मानते थे, ठीक है। तो इनकी बेटर है कि इनकी परछाई अपने पर ना पड़ने दी जाए, तो इसलिए अपने घर के सारे जो डोर विंडोज होते हैं वो क्लोज कर लिया करते थे, राइट। इसी को उन्होंने क्या कहा है कि इंडिया में इस तरह के लोगों के साथ इस तरह से डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है against the lower caste people by the upper class people. जो रिच फैमिली के लोग होते हैं, अपर क्लास के लोग होते हैं, वो लोअर क्लास के लोगों के साथ किस तरह से डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, इस बात को वो डिसएग्री करता है, ठीक है, क्लियर।
यहां तक समझ में आ गया? एम आई क्लियर नाउ? चलिए, तो ये था, ठीक है। और देखो, अगर आपको वाकई में, अगर आप सीरियस हो और अपने अभी से अपनी 2024 की तैयारी करना चाहते हो तो आज ही बैच कर, आज ही ज्वाइन करें हमारा श्रेष्ठ बैच, ठीक है, जिसकी क्लासेस सिक्सटीन्थ अगस्त से यानी कि कल से स्टार्ट हो चुकी हैं। तो जितनी जल्दी आप प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे उतनी ही जल्दी हम रिवीजन की तरफ बढ़ेंगे, रिवीजन करके फिर हम प्रैक्टिस की तरफ बढ़ेंगे, प्रैक्टिस के बाद फिर हम लास्ट मोमेंट पर जो कोई रिवीजन होती है उसकी तरफ बढ़ेंगे। इस तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन की स्ट्रेटजीज को फॉलो करके एक बहुत अच्छा स्कोर ला सकते हैं और आपका जो ड्रीम कॉलेज है कि मेरा सपना है कि मैं इस कॉलेज में एडमिशन लूं, वो पूरा हो सकता है। लेकिन इसके लिए आपको प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करके जानी होगी। टारगेट आपने अच्छा सोचा है, बहुत ऊंचा सोचा है, तो उस ऊंचे और अच्छे सपने को पाने के लिए आपको उतना ही अच्छा, उतनी ही कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, उतना ही एक स्ट्रगल करना पड़ेगा, हार्ड स्ट्रगल करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको श्रेष्ठ बैच ज्वाइन करना होगा, जिसमें आपको हर तरह की, अ, जो है वो, अ, स्टडी मटेरियल दिया जा रहा है, टीचर्स के साथ लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस दी जा रही हैं, उसके बाद आपका रिकॉर्डेड सेशन सारा सब कुछ आपको दिया जा रहा है। तो अपनी प्रिपरेशन को अभी से स्टार्ट कर दीजिए। तो ये आपका C U E T, C U E T plus आपके बोर्ड एग्जाम दोनों के लिए है बच्चे ये श्रेष्ठ बैच, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि दोनों एग्जाम में मैं बहुत अच्छा स्कोर करूं, ठीक है, और आप इसको परचेज करने के लिए ये इतने रुपीस का आपको ज़्यादा कॉस्टली लग रहा होगा, लेकिन आप जब कूपन कोड यूज करोगे वाई फोर एट नाइन तो आपको इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। क्लियर? मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए कूपन कोड यूज करना है आपको वाई फोर एट नाइन। इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि मुझे सिर्फ क्लास ट्वेल्थ की ही तैयारी करनी है, मुझे अभी CUET को नहीं, अ, जो है अभी तैयार करना है, तो उसके लिए हमारा ये इग्नाइट बैच है, जिसमें आपको डोमेन सब्जेक्ट, जिसमें सिर्फ आपको डोमेन सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। याद रखना, कोई भी बैच खरीदने से पहले आप उसके डिस्क्रिप्शंस को जरूर देख लेना कि इसमें क्या चीज आपको प्रोवाइड की जा रही है, क्या नहीं की जा रही है, ठीक है। इसमें मैं बता दूं, इसमें जीटी इंग्लिश की प्रिपरेशन नहीं करवाई जाएगी क्योंकि ये सिर्फ आपका क्लास ट्वेल्थ का है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम के लिए। तो आप इसमें हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स ये पढ़ सकते हैं, जो कि आपके मेन डोमेन सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। तो आप इसको भी, आ, एनरोल कर सकते हैं। इसमें भी, इस पर भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा जब आप कूपन कोड यूज करेंगे वाई फोर एट नाइन। कितने का है ये? ये है टू फाइव फोर नाइन का, ठीक है। उसके बाद इसको क्या करना है, सबसे पहले तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपके आने वाले CUET exam और बोर्ड एग्जाम के लिए चैनल बहुत बहुत आप लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में अगर किसी तरह का कोई भी आपको क्वेरी चाहिए, ठीक है, कोई भी डाउट है, आपका क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और लाइक कर सकते हैं। अब इसको अवेल करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको जाना है गूगल बाबा के पास, ठीक है। तो आपने गूगल पर टाइप किया अड्डा 247, ठीक है। जैसे आपने अड्डा 247 टाइप किया, यहाँ पर ऑल कोर्सेज आ जाएगा।
आपने क्या किया, अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक किया, CUET पे क्लिक किया। जैसे आपने CUET पे क्लिक किया, यहाँ पर महापैक है, साइंस का है, कॉमर्स का है, आर्ट्स का है। तो अगर मैं आपको दोनों बता देती हूँ, महापैक खरीदोगे तो फायदे में रहोगे। क्यों? क्योंकि आपको साल भर जितने भी बच्चे नए नए बैचेस में एड ऑन होते चले जाएंगे, नए नए बैचेस में बच्चे नए नए आते रहेंगे, ये महापैक वाले बच्चे उसमें बिना कोई पैसा दिए उसमें बाय डिफॉल्ट ऐड होते चले जाएंगे। उनसे फिर बार बार कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। एक बार इन्होंने इन्वेस्ट कर लिया, इसका मतलब पूरे साल भर में जितने भी बैचेस मिलेंगे सबका एक्सेस उनको मिल जाएगा। ठीक है, अब ये क्या करना है, ये है श्रेष्ठ बैच। ठीक है, तो इस श्रेष्ठ बैच में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बाय now का ऑप्शन आ रहा होगा। ठीक है, सबसे पहले मैं बता दूं कि एडमिशन के रिगार्डिंग आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इस नंबर पे कॉल करके पता कर सकते हैं कि मैम एडमिशन में इस तरह की हमें प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो वो आपका सोल्यूशन आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, इसमें आपको 550 आवर्स की लाइव क्लासेस मिल रही है, 5 टेस्ट सीरीज मिल रही है, 6 बुक मिल रही है। ठीक है, ई बुक्स मिल रही है, एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ने का आपको चांस मिल रहा है, मौका मिल रहा है। ठीक है, तो आपको भी पता है कि CUET Adda247 की फैकल्टी किस तरह से रिजल्ट देती हैं अपना, किस तरह का कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं। अगर आपका सपना टॉपर बनने का तो फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, और उसके बाद रिकॉर्डेड भी आपके पास वीडियो रहेंगी। ठीक है, लिमिटेड बैच साइज है, इंटरेक्टिव क्लासेस के साथ साथ में आपको ये सारी चीजें, आपको पीडीएफ, नोट्स वगैरह सब कुछ मिलेंगे। 8000 प्रैक्टिस क्वेश्चंस, समझ रहे हो, 8000, कितनी अच्छी प्रैक्टिस लेकर जाओगे खुद समझ अंदाजा लगा सकते हो। ठीक है, तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस लेकर जाओगे और जिससे आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बाय now पर क्लिक करना है, बाय now पर क्लिक करते आपको करना है Y489, ये कूपन कोड बस लगा लो, दिमाग में बिठा लो, Y489 coupon code लगा करके मैक्सिमम डिस्काउंट पा लो। ठीक है, और ये कोर्स आपका पड़ गया 8714 का। अब आप ये सोचो, ये पूरे 12 मंथ के यानी कि 12 महीने के लिए तुम्हें 8000 समथिंग कुछ पे करना पड़ रहा है, 12 महीने के लिए, और वो भी आप 6 से 7 सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, मान रहे हो, 6 टू 7 सब्जेक्ट्स। अगर आप ऑफलाइन ट्यूशन भी लगाएंगे तो एक सब्जेक्ट के 1000 रुपीज देंगे, 4 सब्जेक्ट लगाओगे, 5 सब्जेक्ट लगाओगे, उसके हिसाब से आप अपने थाउजेंड थाउजेंड रुपीज ऐड करते चले जाइए। कितने दोगे साल में? पर मंथ 4000, तो साल में कितने, 48,000 चले गए आपके। ये तो सिर्फ आपका 8,000 समथिंग कुछ है ना। फायदा किसमें है? टॉपर बनना है, स्ट्रेटजी फॉलो करनी है, एक अच्छी प्रिपरेशन लेकर जानी है, तो ज्वाइन कर लो। सोचोगे, देर करोगे तो वो टाइम हाथ से निकल जाएगा। सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलने के लिए जिद भी जरूरी है मंजिल को पाने के लिए। तो आपको अगर आपको मंजिल को पाना है तो जिद, वो जुनून अपने अंदर पहले जगाना होगा, वो पैदा करना होगा। ठीक है, जिस जो सपना आपने देखा है उस सपने को पूरा करने के लिए आपको उतना ही स्ट्रगल करना पड़ेगा। रास्ता हमने दिखा दिया है आपको, चलना आपको है, क्या करना है क्या नहीं करना आपसे बेटर आपको कोई नहीं जानता। ठीक है, जितना जल्दी ज्वाइन करेंगे उतनी अच्छी प्रिपरेशन लेकर जाएंगे, रिवीजन अच्छी करेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye बच्चे। ठीक है, 6000 में दे दो बच्चा, ये ज़्यादा नहीं है, आपके सपने के आगे ये कुछ भी नहीं है।
ठीक है, यहाँ पर आपकी मनी सेव हो रही है। अगर आप मान लीजिए भगवान ना करे आपका स्कोर कम आया, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इतना सारा पैसा प्राइवेट यूनिवर्सिटी को देना पड़ेगा, प्राइवेट कॉलेज में जाकर एडमिशन लेना पड़ेगा, जो कि आपके इतने सारे पैसे लगेंगे मम्मी पापा के। और इधर इतने से पैसों में तुम इतनी अच्छी तैयारी करके जाओगे जिसमें आपको ड्रीम कॉलेज मिल रहा है, जिसमें आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है, जहां पर टॉप फैकल्टीज इंडिया की आपको पढ़ाएंगी। सपना तो तुमने बहुत ऊंचा देखा है, अगर तुम पैसों को देखोगे ना नहीं बढ़ सकते आगे। तो पैसों को मत देखिए, एक बार का इन्वेस्टमेंट है, फिर उसके बाद तो आपको कॉलेज मिल जाएगा, ड्रीम कॉलेज मिल जाएगा। आपका CUET बोर्ड एग्जाम दोनों की तैयारी करवाई जा रही है ना, तो खुद सोचो दोनों की अलग-अलग तैयारी करोगे तो कितना पैसा आप लगाओगे। ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब जल्दी से ज्वाइन कर लो और फिर मिलते हैं अपनी पेड क्लास में। ठीक है, till then take care, bye bye.